हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज हम शुरू कर रहे हैं वेद प्रकाश शर्मा द्वारा लिखा गया उपन्यास, Pak Saap part six. Please like, share, subscribe my channel. Asha मौत से नहीं डरती। मौत से डरना होता तो सीक्रेट एजेंट ही क्यों बनती और हजारों नौकरियों में से कोई नौकरी कर सकती थी, मगर ये नहीं सोचा था कि सीक्रेट सर्विस की बागी घोषित होकर मारी जाऊंगी। और क्या सोचा था? सोचा यह था कि देश के दुश्मनों से जूझते हुए प्राण निकले, माँ भारती की रक्षा करती मारी जाऊं। अब भी तो वही होने वाला है आशा, अब भी तो वही होने वाला है। दीवानगी की आलम में अशरफ कहता चला गया। विकास जनरल परवेज मुशर्रफ के गाल पर थप्पड़ मारने निकला है, सबक सिखाने निकला है उसे, उसे जो हमारे मुल्क के सैकड़ों बेगुनाहों को मारता है। और वे लोग कौन हुए वे लोग जो उसे रोकने की कोशिश कर रहे हैं, जो यह नहीं चाहते कि वह हिंदुस्तानी थप्पड़ जनरल परवेज मुशर्रफ के गाल पर पड़े। देश के दुश्मन ही नहीं हुए क्या वे? वे भले ही विजय और सीक्रेट सर्विस के चीफ ही क्यों न हो, मगर है देश के दुश्मन ही। और अगर हमारी किस्मत में ऐसे ही देश के दुश्मनों से लोहा लेते मर जाना लिखा है तो हमें हिचकना क्यों चाहिए? बहुत बड़ी बात कह गए अशरफ, बहुत बड़ी बात कह गए तुम। अगर इस बड़ी बात को तुम हृदय से स्वीकार नहीं करती तो वापस लौट जाओ आशा। सोच लेना मैंने तुम्हें यहाँ कभी बुलाया ही नहीं था। विकास नाम के जियाले की मदद के लिए मैं अकेला ही काफ़ी हूँ। नहीं, अब मैं लौट नहीं सकती। लौटने के रास्ते बंद हो चुके हैं। मतलब अब मेरे पास केवल दो रास्ते हैं। पहला, तुम्हारा साथ देना, तुम्हारी तरह बागी बन जाना। दूसरा, तुम्हारे विचार जानने के बाद एक वफादार सीक्रेट एजेंट की भूमिका निभाते हुए तुम्हें गोली से उड़ा देना। तीसरा रास्ता जो तुमने सुझाया, यह कि मैं वापस लौट जाऊं, भूल जाऊं कि तुमने यहाँ बुलाकर मुझसे ये बातें की, यह तो कोई रास्ता ही नहीं है। मैंने अपने एक साथी सीक्रेट एजेंट को बागी होते देखा है और उसे गोली से नहीं उड़ा दिया, चुपचाप अपने घर लौट गई। यह तो अपने कर्तव्य से गद्दारी हुई और आशा बागी हो सकती है, गद्दार नहीं। अंजाम अब चाहे जो भी हो अशरफ, मैं अपने आखिरी सांस तक तुम्हारे साथ कदम से कदम मिलाकर चलने के लिए तैयार हूँ। मुझे तुमसे यही आशा थी आशा। अब हमें आगे की रणनीति बनानी चाहिए। विकास कहाँ है?
उस सराय में। अशरफ ने विंड स्क्रीन के पार काफ़ी दूर नज़र आ रही काले खां की सराय की तरफ़ इशारा किया। वहाँ क्या कर रहा है वह? कुछ आतंकवादियों को अपने जाल में फंसाने की कोशिश कर रहा है। आतंकवादियों को? आशा उलझ सी गई। बात कुछ समझ में नहीं आई। बात तब तक समझ में आ भी कैसे सकती है जब तक पूरी न बताऊँ? तो बताओ ना। यह तो तुम्हें पता ही होगा कि विजय को गुलफाम के ठिये से विकास के यहाँ होने का पता लगा। हाँ, मालूम है। उस वक्त उसने मुझे भी यहाँ पहुँचने के लिए फ़ोन किया था, परंतु मैं इस इलाके से बहुत दूर थी। जितने कम समय में वह चाहता था कि मैं यहाँ पहुँचूँ, उतने कम समय में नहीं पहुँच सकती थी। तब उसने रघुनाथ को फोर्स के साथ यहाँ पहुंचकर विकास को घेरने के लिए कहा। यह कोशिश रघुनाथ ने की भी थी, मगर विकास पूरी फोर्स को दत्ता बताकर फरार होने में कामयाब हो गया। बाद में विजय भी यहाँ पहुँचा, मगर वह सांप निकल जाने के बाद लकीर को पीटने जैसा था। कहते हैं वह सराय की मालकिन से मगजमारी करके वापस लौट गया। इतनी सीधी चालें नहीं चला करता विजय। अगर वह इतनी ही सीधी चालें चला करता तो उसे विजय ही कोई न कहता। गजब का दिमाग रखता है कमबख्त, अशरफ कहता चला गया। सराय की मालकिन से मगजमारी के बीच जूस उसने यह निकाला कि कम से कम एक बार विकास यहाँ और आएगा। वही हुआ। तब तो उसने विकास के स्वागत का इंतज़ाम भी ज़रूर किया होगा। यकीनन किया। क्या किया? मुझे तैनात किया यहाँ। कहा, मुझे चौबीस घंटे सराय और उसकी मालकिन पर नज़र रखनी है। चौबीस घंटे नज़र रखने के लिए मुझे एक तरीका सूझा। वो सामने जो खोखा नज़र आ रहा है, वह जमा लिया वहाँ और छोले भटूरे बेचने लगा। बर्तन आदि धोने के लिए एक स्थानीय लड़का भी पकड़ लिया है। दिन में छोले भटूरे बेचता हूँ, रात को खोखे के तख्ते पर सोने का नाटक करता हूँ। स्थानीय लड़का अपनी खोली में चला जाता है। आज की रात अब से करीब दो घंटे पहले एक शराबी ने अपनी समझ में मुझे सोते से जगाया, माचिस मांगी। कम से कम उस वक्त मैं उसे शराबी ही समझा था। ताव भी खा गया था उसकी अटपटी हरकत पर, इसलिए पट्ठे के जबड़े पर एक जमा भी दिया। वह उछलकर सड़क पर जा गिरा।
जैसा कसरती उसका जिस्म था, उसे देखते हुए उम्मीद मुझे यह थी कि वह पलटकर हमला करेगा, मगर वह तो उठते ही दुम दबाकर भाग लिया। उसकी यह हरकत मुझे असामान्य लगी। लगा वह पिए हुए नहीं है। जो हरकत उसने की थी वह नशे में नहीं बल्कि जानबूझकर की। दिमाग में सवाल कौंधा, ऐसा है तो क्यों? उसने क्यों वो हरकत की? मुझे यहाँ क्योंकि इंतजार ही विकास का था, इसलिए मन में शंका उभरी, कहीं यह विकास तो नहीं, कहीं यह विकास तो नहीं था। यह शंका उभरते ही आँखों के सामने उसका बलिष्ठ शरीर चकरा उठा। लगा निश्चित रूप से वह शरीर विकास का ही था। यह सब सोचकर मैं रोमांचित हो उठा। तब तक वह सराय के पिछली तरफ जाने वाले मोड़ पर मुड़ चुका था। मैंने उसका पीछा करने का निश्चय किया। निश्चय क्या किया, काम शुरू ही जो कर दिया था। पीछा करता हुआ मैं उसी रास्ते से सराय में पहुँचा जिसमें से वह गया था। वहाँ उसकी पहली मुठभेड़ सराय की मालकिन से हुई। उसे मुठभेड़ में इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि फर्स्ट टाइम में वह भी उसे नहीं पहचानती थी। उधर यह सुनकर उसका मुँह खुला का खुला रह गया कि वह विकास है। इधर मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए। उस वक्त मैंने खुद को एक पिल्लर के पीछे छिपा रखा था। उनकी बातों से पता लगा कि सराय के तहखाने में असगर, सनवर और लियाकत नाम के तीन आतंकवादी मौजूद हैं और वर्तमान मेकअप में विकास ने अपना नाम शबीर शाह रखा हुआ है। शबीर शाह? आशा चौकी। मैं तुम्हारे चौंकने का कारण समझ सकता हूँ। गहरी सांस लेने के बाद अशरफ कहता चला गया, समझ सकता हूँ कि तुम टीवी देख चुकी हो और यह जान चुकी हो कि इस नाम के शख्स ने अमेरिकी राजदूत और उसके ड्राइवर की हत्या की है और तुम्हारा दावा है कि वह विकास है। यह मेरा दावा नहीं, बल्कि मुझे मालूम है कि वह विकास है। कैसे मालूम है? विकास और शांता के बीच हुई बातों से। मगर विकास शबीर शाह क्यों बना और उसने वे कत्ल क्यों किए? खुद को आतंकवादी साबित करने के लिए। इससे उसे क्या फ़ायदा?
यह सब बातें उसने शांता को समझाई। पिलर के पीछे छुपकर मैंने सुनी। सब कुछ समझाने के बाद उसने शांता से कहा, कुछ देर बाद तुम तीनों आतंकवादियों का खाना लेकर बेसमेंट में जाओगी। उस वक्त तुम सीढ़ियों पर ही होगी जब मैं तुम पर हमला करूँगा। याद रहे, असगर, सनवर और लियाकत को स्वप्न तक में गुमान नहीं होना चाहिए कि हम मिले हुए हैं। उन्हें यही समझना चाहिए कि मैंने अचानक वहाँ पहुंचकर तुम सबको घेर लिया है और वही सब हुआ, मेरी आंखों के सामने हुआ। सब कुछ अपने कानों से सुना मैंने। विकास ने देखते ही देखते बेसमेंट में पहुंचकर तीनों आतंकवादियों को अपने जाल में फंसा लिया। जाल में फंसाने से क्या मतलब? आशा ने पूछा। विकास उनसे क्या चाहता है? वह खुद को आतंकवादी साबित करके उनका साथी बनना चाहता था। इस काम में उसे ज़्यादा मशक्क़त नहीं करनी पड़ी, क्योंकि असगर, सनवर और लियाकत टीवी पर पहले ही उसका कारनामा देख चुके थे। उनके बीच बातों की रस्साकसी अभी चल ही रही थी कि तीनों आतंकवादियों के बॉस, जिसे वे सुप्रीमो कहकर पुकार रहे थे, सुप्रीमो ने लैपटॉप ट्रांसमीटर पर उनसे संपर्क स्थापित किया। इसी पर विकास की बात भी सुप्रीमो से हुई। सुप्रीमो उसे अपने संगठन में लेना चाहता था। तुम यह सब देखते और सुनते रहे? आशा ने पूछा। कोई दखल नहीं दिया? नहीं। क्यों? क्योंकि मैं जानना चाहता था कि विकास आखिर है किस फिराक में, क्यों वह खुद को आतंकवादी बनाकर उनके बीच घुस रहा है। क्या जाना? जान तो लगभग सभी कुछ चुका हूँ, वह भी जो विकास नहीं जानता। शायद इसलिए मैंने तुम्हें यहाँ बुलाया है। मैं कुछ समझी नहीं, क्या कहना चाहते हो? बीच बीच में मुझे रोककर सवाल करती रहोगी तो कुछ समझ भी नहीं पाओगी। मेहरबानी करके मुझे सारी बातें सिलसिलेवार बताने दो। ओके। उनकी बातें सुनने के बाद मैं जिस खामोशी के साथ सराय में गया था, उसी खामोशी के साथ वापस आ गया। दिमाग चक्करगिनी बना हुआ था। समझ नहीं रहा था कि इस हालात में मुझे क्या करना चाहिए था। मैं अपने खोखे के तख्ते पर लेट गया। मुश्किल से एक घंटा गुजरा था कि सराय के ठीक सामने एक चमचमाती काली एसेंट रुकी। जाहिर है, मेरी सारी इंद्रियां सजग हो गई और उस वक्त तो मेरे दिमाग के सभी तार झनझना उठे जब एसेंट से ओसामा बिन लादेन उतरते देखा। मारे हैरत के आशा के हलक से चीख निकल पड़ी, ओसामा बिन लादेन?
तुमने फिर बीच में बोलकर अशरफ ने कहा, अरे मगर ओसामा बिन लादेन और यहाँ भारत में और वह भी राजनगर में उस शख्स की तलाश तो वही वही मन में सोचकर तो मेरे हाथ पांव फूल गए थे। कह क्या तुम कह रहे हो ओसामा? सच तो है ये, मगर अधूरा सच। एक बार फिर अशरफ आशा की बात काट कर कहता चला गया, ओसामा बिन लादेन का नाम सुनकर जो प्रतिक्रिया तुम पर हुई है, वही, बल्कि उससे भी कहीं ज़्यादा चौंकाऊ प्रतिक्रिया मुझ पर हुई थी। कारण तुम केवल मेरे मुंह से ओसामा का नाम सुन रही हो, जबकि मैंने उसे एसेट से निकलकर सराय के मुख्य द्वार की तरफ साक्षात बढ़ते देखा था। सोचा था अगर इस वक्त मैं इस शख्स को दबोच लूं तो जॉर्ज डब्ल्यू बुश आज अमेरिका मेरे नाम कर सकता है। मगर मेरा यह भ्रम जल्दी ही टूट गया तब जबकि उसका पीछा करता हुआ मैं सराय के अंदर पहुंचा। वहां जब रोशनी में मैंने उसे देखा तो पाया उसके चेहरे पर मेकअप था, ओसामा बिन लादेन का मेकअप। ऐसा उसने अपने वास्तविक चेहरे को छुपाने के लिए किया था। उफ, तुमने तो मेरी सांसें ही रोक दी थी। सराय के ग्राउंड फ्लोर पर उस वक्त कोई नहीं था, मगर वह पट्ठा ठीक इस तरह शांता के पर्सनल रूम में जा पहुंचा जैसे वहां आता जाता रहता हो। इतना ही नहीं, गुप्त दरवाज़ा खोलकर वह सीधा बेसमेंट में जा पहुंचा। मगर वह था कौन? सुप्रीमो। सा सुप्रीमो? वही सुप्रीमो जिसने कुछ देर पहले अस्कर, सनवर, लियाकत और विकास से लैपटॉप पर बात की थी। यह बात मुझे तब पता लगी जब तीनों आतंकवादियों ने उसके चेहरे पर नज़र पड़ते ही उसे सुप्रीमो कहकर पुकारा। कुछ देर बाद उसने शांता को बेसमेंट से जाने का हुक्म दिया। मैं समझ गया वह जो भी बातें करना चाहता है शांता के सामने नहीं करना चाहता, मगर मुझे उनकी बातें सुननी थी। शांता ऊपर आ गई। तुम समझ सकती हो उस वक्त शांता की नज़रों से छुपे रहकर बेसमेंट में चल रही बातें सुनना मेरे लिए कितना मुश्किल रहा होगा। मगर जैसे भी किया यह काम किया और उसी वजह से जान सका कि सुप्रीमो उन लोगों से विमान अपहरण कराना चाहता है। वह विमान अपहरण? एक बार फिर आशा चौंकी। मैं तुम्हारे फुदकने का कारण समझ सकता हूँ।
शायद तुम भी जानती हो कि विमान अपहरण रोकने के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कितनी ज़बरदस्त सुरक्षा व्यवस्थाएँ की गई हैं। सुप्रीमो ने उन्हें उन्हीं सुरक्षा व्यवस्थाओं के बारे में बताया। उन्हीं की वजह से उसके असगर, सनवर और लियाकत नामक तीन प्यादे विमान अपहरण के बारे में केवल सोचते रहे थे। इस अजीमो शान काम को अंजाम देने की स्कीम तक नहीं सोच सके थे, परंतु विकास ने स्कीम सोच लेने का आश्वासन दे दिया है। या यानी कि अब वह विमान अपहरण करेगा? लगता तो ऐसा ही है। नामुमकिन, आशा कह उठी। अशरफ, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर वाली घटना के बाद विमानों की जितनी सुरक्षा व्यवस्था की जा रही है, उन्हें जानने के कारण मैं कह सकती हूँ कि यह काम नामुमकिन है। क्या तुम यह नहीं जानती कि विकास नाम के लड़के को चस्का ही नामुमकिन को मुमकिन करके दिखाने का है? मगर इस काम को वह करेगा कैसे? अभी उसने सुप्रीमो को नहीं बताया है, केवल यह कहा है कि वह जल्दी ही विमान अपहरण की कोई योजना सोच लेगा। मगर मेरा ख्याल है वह सुप्रीमो को बेवकूफ़ बना रहा है। असलियत यह है कि वह विमान अपहरण की कोई योजना सोच चुका है। सोच ही नहीं चुका, बल्कि मेरे ख्याल से तो वह उस पर काम भी चालू कर चुका है। ऐसा तुम किस बेस पर कह सकते हो? विकास नाम के लड़के की जड़ से फुलगन तक जानने के बेस पर। ला, लेकिन वह विमान अपहरण करना क्यों चाहता है? मेरे ख्याल से उसे पाकिस्तान पहुँचने का यही एकमात्र बेहतरीन रास्ता सूझा है। का क्या मतलब? इसके दो कारण हैं। पहला, इस बार उसके रास्ते में कोई और नहीं, खुद विजय खड़ा है। वह विजय जो विकास की नस नस से वाकिफ है, वह उसे किसी भी नियमित फ्लाइट से राजनगर से बाहर नहीं निकलने देगा। इसलिए उसने पूरा विमान अपहरण करके पाकिस्तान पहुँचने की योजना बना डाली है। दूसरा कारण, सुप्रीमो ने उन्हें आश्वस्त किया है कि दिखावा पाकिस्तान भले चाहे जो करे, परंतु असल में पाकिस्तान में उनका स्वागत वैसा होगा जैसा युद्ध जीतकर स्वदेश वापस आने वाले सैनिकों का होता है। मेरे ख्याल से विकास ने योजना यह बनाई है कि पाकिस्तान में अपनी उस स्थिति का लाभ उठाकर वह आराम से जनरल परवेज मुशर्रफ के नज़दीक पहुँच जाएगा और उसके गाल पर चाटा जड़ देगा, जिसके लिए वह सारा तूफान उठा है। काफ़ी समझदार हो गई हो, अशरफ मुस्कुराया। नहीं अशरफ, आशा फिक्रमंद नज़र आ रही थी। यह काम इतनी आसानी से नहीं हो जाएगा। मेरे ख्याल से तो विकास विमान अपहरण ही नहीं कर सकेगा। यह काम बहुत खतरनाक है। काम उतना खतरनाक शायद था नहीं, जितना मेरी जानकारी में आई मुकम्मल इन्फॉर्मेशन ने बना दिया है। क्या मतलब? एक बार फिर वही कहूँगा, तुम बीच बीच में बोलकर मेरा साम्राज्य तोड़ देती हो। ऐसा न करती तो शायद अभी तक मैं अपनी बात पूरी कर चुका होता। वह बात जिसे सुनने के बाद यकीनन तुम्हारे होश उड़ जाएंगे। ऐसी क्या बात है? जरा सोचो, बेसमेंट में उनकी बातें सुनने के बाद मैंने क्या किया होगा? क्या किया? पीछा किया सुप्रीमो का? हाँ, तुम्हें ऐसा ही कुछ करना चाहिए था। मगर कैसे? तुमने उसका पीछा कैसे किया? जैसे ही मेरी समझ में यह बात आई कि अब सुप्रीमो सराय से रवानगी के मूड में है तो मैं खुद को शांता की नज़रों से बचाता हुआ सराय से बाहर निकल आया। सुप्रीमो के बाहर आने से पहले ही मैं मास्टर की की मदद से एसेट की डिक्की में जम चुका था। वही हुआ जो होना था, अर्थात कुछ देर बाद एसेट ने सफ़र शुरू किया। यह सफ़र करीब तीस मिनट चला। तीस मिनट बाद जब एसेट रुकी और मौका देखकर मैं डिक्की से बाहर निकला तो खुद को मिर्ज़ा अफजल बेग के बंगले पर पाया। कौन मिर्ज़ा अफजल बेग? आशा ने पूछा। क्या तुम इस नाम के किसी शख्सियत को नहीं जानती? इस नाम का तो राजनगर का एमपी है, मैं उसी की बात कर रहा हूँ। हैरत में डूबी आशा के मुंह से निकला, सुप्रीमो सीधा एमपी के बंगले पर पहुंचा? वही बोल रहा हूँ। इसका मतलब तो ये हुआ एमपी और सुप्रीमो मिले हुए हैं। बहुत ही वाहियात मतलब निकाल रहे हो तुम। अगर ऐसा नहीं है तो सुप्रीमो सीधा वहीं क्यों? एक बार फिर अशरफ उसकी बात काट कर बोला। डिक्की में से निकलने के बाद मैंने देखा, एसेट की ड्राइविंग सीट से उतरकर बंगले के मुख्य द्वार की तरफ बढ़ने वाले शख्स के जिस्म पर कपड़े सुप्रीमो वाले ही थे, मगर फेस पर ओसामा बिन लादेन वाला मास्क नहीं था। इसका मतलब तुमने उसका असली चेहरा देख लिया? बेशक। कौन था वह?
क्या तुम अब भी नहीं समझी? का, क्या मतलब? मैं सोच भी नहीं सकता कि तुम इतनी कूड़ मगज हो सकती हो। का, कहीं तुम यह तो कहना नहीं चाहते कि मिर्ज़ा अफजल बेग ही यही, बिल्कुल यही कहना चाहता हूँ मैं। वह जिस, जिसे कहने में तुम्हारी जीभ जली जा रही है, हकीकत वही है। आतंकवादी जिसे सुप्रीमो के नाम से जानते हैं, वह मिर्ज़ा अफजल बेग है। हे भगवान, देश की जनता कैसे कैसे लोगों को चुनकर पार्लियामेंट में पहुँचा देती है। जिस देश की जनता गोली से डरकर और पैसे से दबकर मतदान करती है, उस देश को मिर्ज़ा अफजल बेग से बेहतर नेता मिल भी कैसे सकते हैं। मगर खैर, अशरफ ने एक गहरी सांस छोड़ी। इस वक्त हमारा टॉपिक ये नहीं है। निचोड़ ये है कि मैंने सुप्रीमो को बेपर्दा देखा। अगर यह बयान करने लगा कि मैं किस तरह सबकी नज़रों से बचकर उसका पीछा करता हुआ बंगले के अंदर और फिर उसके प्राइवेट रूम में पहुँचा तो बात बेवजह लंबी होगी। काम की बात केवल यह है कि एमपी ने एमपी में अपने कमरे में पहुँचते ही डबल बेड के ऊपर वाली दीवार पर टंगी नंगी लड़की की पेंटिंग हटाई, कोई गुप्त बटन दबाया, एक शक्तिशाली ट्रांसमीटर के दर्शन हुए और फिर उसके जरिए पट्टे ने सीधा संपर्क पाकिस्तान से जोड़ा। पाकिस्तान में किससे? नुसरत तुगलक से। एक बार फिर चौंक पड़ी आशा, ना नुसरत तुगलक से? अभी तो चौंकने की तुम केवल फर्स्ट स्टेज पर हो। अगर मैंने यह बता दिया उनके बीच क्या बातें हुई तो तो मारे दहशत के तुम्हारे होश उड़ जाएँगे। मगर बात बतानी तो पड़ेगी ही। बल्कि अगर यह कहा जाए तो ज़्यादा मुनासिब होगा कि अब तक तो मैं केवल भूमिका बांध रहा था। असल में तो मैंने तुम्हें वही बातें बताने के लिए यहाँ बुलाया है, वे बातें जिन्होंने मेरे होश उड़ा रखे हैं और मैं निश्चय नहीं कर पाया कि आगे क्या करना चाहिए। मुझे किसी मददगार की ज़रूरत थी, सो मैंने तुम्हें बुला। जल्दी से उनके बीच होने वाली बातें बताओ अशरफ, प्लीज़। मिर्ज़ा अफजल बेग बार बार हलो हलो कर रहा था कि दूसरी तरफ से तुगलक की आवाज़ उभरी, अबे यहाँ तो पहले से ही पूरा पाकिस्तान हिला पड़ा है, हमें भी हिला देगा तो जमेगा कौन? कौन रोकेगा जनरल साहब के गाल पर पड़ने वाले थप्पड़ को? इस तरफ से मिर्ज़ा अफजल बेग ने कहा, सुप्रीमो बोल रहा हूँ सर, दूसरी तरफ से कहा गया। सुप्रीमो होगा तू अपने घर का, हमारा तो तू चमचा है। बोल रगड़ जीभ को और मिर्जा अफजल बेग ने कहा, कमाल हो गया सर, आपका अनुमान एकदम ठीक निकला। उसने यह पता लगते ही कि सराय में ठहरे आतंकवादी विमान अपहरण के चक्कर में हैं, ठीक वही प्लान बना लिया जिसकी आपने संभावना व्यक्त की थी। इस वक्त वह हमारे लड़कों के साथ विमान अपहरण करके पाकिस्तान में घुसने के चक्कर में है। मैं खुद मिला था उससे, विमानों की सुरक्षा व्यवस्था के बारे में बताया। हाईजैक की योजना बनाने के लिए उसने समय मांगा है। आशा के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगी। मुंह से निकला, ये तुम क्या कह रहे हो अशरफ? अपनी कोई भी प्रतिक्रिया बाद में व्यक्त करना, पहले पूरी बात सुन लो। अशरफ कहता चला गया। मिर्जा अफजल बेग की रिपोर्ट के जवाब में दूसरी तरफ से कहा गया, बना लेगा, जरूर बना लेगा, बड़ा होनहार बच्चा है, ठीक बिल गेट्स जितना टैलेंटेड। काम करने दो उसे, हाईजैक करके लाने दो विमान कराची एयरपोर्ट पर उसका इस्तकबाल करने के लिए हम मौजूद रहेंगे। वाह क्या सीन होगा, मुंह थपेड़ देंगे साले का। वह हमारे जनरल साहब के गाल पर थप्पड़ मारने आ रहा है, हम मार मार कर साले के गाल को ही टमाटर बना देंगे। मिर्जा अफजल बेग ने पुनः कहा, वह इस वक्त पूरी तरह हमारे चुंगल में है सर, हमारे लड़कों से बुरी तरह घिरा हुआ है। कब से इंतजार कर रहे थे कि कब पाकिस्तान को विकास नाम की इस आफत के पुतले से निजात मिलेगी। बड़ी मुश्किल से मौका आया है सर, मेरी तो सलाह है विमान अपहरण का किस्सा ही छोड़ देना चाहिए, पाकिस्तान में कदम ही नहीं रखने देना चाहिए उसे। मौका मिला है, काले खां की सराय में ही गोलियों से भून कर डाल देना चाहिए। पाकिस्तान को हमेशा के लिए बहुत बड़े खतरे से निजात मिल जाएगी। जवाब में नुसरत की गुस्से से डूबी आवाज़ उभरी, अपनी सलाह की बत्ती बना लो मियाँ और घुसेड़ लो वहाँ जहाँ से दस्त करते हो। इसलिए तुम साले आईएसआई वाले हर बार पटखनी खा जाते हो। इस बार कमान हमारे हाथ में है, हमारे गणित से काम होने दो, अपनी खोपड़ी के घोड़े मत दौड़ाओ, बस वह करते रहो जो हम कहें। सुप्रीमो सकपका गया, जा जी मैं तो केवल इसलिए कह रहा था, हाथ आया मौका कहीं निकल न जाए। सुरक्षा व्यवस्थाओं पर गौर किया जाए तो विमान अपहरण करना नामुमकिन की हद तक कठिन है। वह अगर पाकिस्तान पहुँचा ही नहीं तो? उसकी बात बीच में ही काट कर कहा, वह पहुँचेगा सरकार, तुम्हें नहीं मालूम, हमें मालूम है कि वह ब्रिलियंट है। विजय फिजय सबको दत्ता बता देगा वह। सारी सुरक्षा व्यवस्थाएँ अपने ठेंगे पर रख लेगा, पर पाकिस्तान में आएगा ज़रूर। बस इतना बता दो, सनवर लियाकत और असगर को तो तुमने यह नहीं बताया कि वह विकास है। इधर से जब एमपी ने नहीं कहा, दूसरी तरफ से पुनः कहा गया, बताना भी मत, वे उसे शबीर शाह ही समझते रहे तो बेहतर है। जो जिस तरह से चल रहा है चलने दो। तुम देखना जिस तरह अभी तक हमारे सारे अनुमान सेंट परसेंट खरे उतरे हैं, उसी तरह आगे भी उतरेंगे। कहने के बाद दूसरी तरफ से संबंध विच्छेद कर दिया गया। इसका मतलब इसका मतलब तो यह हुआ कि विकास अपनी चाल नहीं चल रहा, बल्कि नुसरत तुगलक की चाल में फंसा हुआ है बुरी तरह। फिक्रमंद नजर आ रही आशा का चेहरा सफ़ेद पड़ गया था। विमान अपहरण करके अगर वह पाकिस्तान ले गया तो जिसे वह अपनी बहुत बड़ी कामयाबी समझ रहा होगा, असल में वह उसकी अब तक की सबसे बड़ी शिकस्त होगी। ऐसी शिकस्त जिसके बाद किसी से शय और मात का खेल खेलने के लिए शायद वह जिंदा ही न रहे। अब जाकर समझी हो तुम सारा जमेला, अशरफ ने कहा। यह जमेला जिसने मेरे दिमाग की नसें हिला रखी हैं। नुसरत तुगलक से होने वाली मिर्जा अफजल बेग की बातों से मेरी समझ में यह बात आई थी कि विजय को चकमा देकर पाकिस्तान पहुँचने की विकास ने एक योजना बनाई। उस योजना के तहत उसने अमेरिकी राजदूत और उसके ड्राइवर की हत्या करके खुद को शबीर शाह के रूप में स्थापित किया। सराय में आकर सनवर लियाकत और असगर से मिला, मगर असल में नुसरत तुगलक उससे भी दो कदम आगे हैं। खुलकर तो अब यह बात आई है कि वे न केवल यह जानते हैं कि शबीर शाह विकास है, बल्कि मिर्जा अफजल बेग ने नुसरत तुगलक के इशारे पर सनवर लियाकत और असगर को सराय में भेजा ही इस मकसद से है कि वहाँ विकास उनसे मिले और उस स्कीम पर काम करे जिस पर कर रहा है। इसका मतलब तो ये हुआ कि अगर विकास की दिशा नहीं बदली गई तो वह मौत के जबड़े में जा फंसेगा।
सारी बातें जानने के बाद कुछ ऐसे ही ख्याल मेरे जहन में भी उभरे थे। सबसे पहले तो यही जी चाहा कि झपट कर मिर्ज़ा अफजल बेग की गर्दन दबोच लूँ और एक झटके में उसे धड़ से जुदा कर दूँ। मगर फिर सोचा, यह शायद जल्दबाजी होगी, शायद इसके परिणाम सही न निकले। क्यों, इसके क्या गलत परिणाम निकल सकते थे? देश के ऐसे गद्दारों के साथ ऐसा ही होना चाहिए। उसकी मौत का मतलब होता सुबह के सारे अखबारों में खबर छपना। यह खबर पाकिस्तान में बैठकर अपना खेल खेल रहे नुसरत तुगलक को यह बता देती कि उनका खेल खुल चुका है, जबकि फिलहाल हमारे हित में शायद वही दर्शाए रखना है कि उनका खेल सही सलामत चल रहा है। कुछ सोचती हुई आशा ने कहा, कह तो तुम ठीक ही रहे हो, इसलिए मैं जिस खामोशी के साथ वहाँ पहुँचा था उसी खामोशी के साथ लौट आया। फ़ोन करके तुम्हें बुलाया। अब हम दोनों को मिलकर सोचना है कि क्या किया जाए, करना क्या है। यह तो स्पष्ट है कि विकास को विमान अपहरण की स्कीम पर काम करने से रोकना होगा। इसके दो तरीके हैं। कौन कौन से? पहला, अपना सीक्रेट एजेंट होने का फर्ज निभा दें, अर्थात उसे गिरफ्तार कर लें अथवा सीधे विजय को उसके सराय में होने की सूचना दे दे। बाकी का काम वह खुद कर लेगा। उस व्यवस्था में तीनों आतंकवादी भी हमारे हाथ लग जाएँगे। उधर मिर्ज़ा अफजल बेग की भी गर्दन दबोच ली जाए। इसमें तो वही खतरा है, कल के अखबारों में सारी रिपोर्ट छपेगी और नुसरत तुगलक को पता लग जाएगा कि उनका सारा जाल बिखर चुका है। इसलिए मैंने दूसरे तरीके पर कुछ ज़्यादा ही गंभीरता से सोचा था। दूसरा तरीका, किसी तरह विकास को आगाह किया जाए कि पाकिस्तान की धरती पर नुसरत तुगलक उसका स्वागत करने के लिए तैयार बैठे हैं। उसके बाद अपना अगला कदम वह खुद तय कर लेगा। यही ठीक रहेगा। आशा ने कहा, विकास को गिरफ्तार करने की कोशिश करने या उसके बारे में विजय को सूचना देने का तो सीधा मतलब ये है कि उसे पाकिस्तान पहुँचने ही न दिया जाए, जबकि हम हम दोनों चाहते यह है कि वह पाकिस्तान जाए और जनरल परवेज मुशर्रफ के गाल पर थप्पड़ जमाए, जिसका इंतज़ार भारत का बच्चा बच्चा कर रहा है। तो निष्कर्ष यह निकला कि हम अपनी इंफॉर्मेशन उस तक पहुँचा दें। हमारे सामने एक साथ दो काम है। पहला, विकास को वस्तु स्थिति से आगाह करना। दूसरा, मिर्ज़ा अफजल बेग पर नज़र रखना, केवल निगाह रखना।
किसी भी रूप में अभी हाथ नहीं डालना है उस पर, क्योंकि उसके खिलाफ कोई भी कार्रवाई नुसरत तुगलक को संकेत दे जाएगी कि गड़बड़ हो चुकी है, जबकि होना यह चाहिए कि वे अपहृत विमान के पहुँचने वाले विकास का इंतज़ार करते रहे और विकास किसी और रास्ते से पाकिस्तान पहुंचकर जनरल परवेज मुशर्रफ की कनपटी गर्म कर दे। यही, ठीक यही होना चाहिए अशरफ। तो बोलो, कौन सा काम करना पसंद करोगी? तो मिर्ज़ा अफजल बेग पर नज़र रखना या विकास को आगाह करना? काम तुम सौंपो, करना मेरा काम है। तो ठीक है, अशरफ ने कहा, तुम एमपी पर नज़र रखो, मैं विकास को आगाह करता हूँ। फैसला होता गया उन दोनों के बीच, मगर यहाँ वे दोनों ही बहुत बड़ा धोखा खा गए। जिस गाड़ी की अगली सीटों पर बैठकर उन्होंने ये सब बातें की थी, उसी गाड़ी की पिछली सीट और अगली सीट की पुश्त के बीच गाड़ी के फर्श पर गठरी सी बना एक शख्स बैठा था।
तो ये है अब तक की कहानी। कहानी का अगला भाग अगले अंक में।